दोस्तों Apni Hindi की सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज Apni Hindi की सीरीज में हम कवर करने चल रहे हैं स्वर संधि के अंतर्गत वृद्धि स्वर संधि के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि संधि के कितने प्रकार होते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं स्वर संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि, तीसरा होता है विसर्ग संधि। ठीक है, स्वर संधि जब आप पढ़ते हैं तो उसमें कुल पांच प्रकार आपको मिलते हैं। पहला होता है दीर्घ स्वर संधि। ठीक है, दीर्घ स्वर संधि की पहचान क्या होती है? कोई भी मात्रा होगी जो बड़ा होगा, दीर्घ होगा, इसीलिए उसका नाम ही दीर्घ है। जैसे या तो बड़ा आ होगा, या तो बड़ी ई होगी, या तो बड़ा उ होगा, या तो बड़ा री होगा। ये कुल चार चीजें आती हैं, यही पहचान है दीर्घ स्वर संधि का। दूसरा होता है गुण स्वर संधि। इसमें हम पढ़ते हैं ए, ओ और अर के बारे में। ठीक है, यानी जो सन्धि विच्छेद आप करेंगे तो हमेशा यहाँ पर ए, ओ और अर जो है ये पहचान चिन्ह के रूप में आपको मिलेंगे। ठीक है, ये किसी भी रूप में हो सकते हैं, जैसे अ के साथ ई के मिलने से ए बनता है, अ के साथ बड़ी ई के मिलने से भी दोस्तों ए बनता है, आ के साथ छोटी ई मिल जाए तो भी ए बनता है, आ के साथ बड़ी ई मिल जाए तो भी ए बनता है। कुल चार कंडीशन होती हैं। इस तरह से जब आप पढ़ेंगे तो कुल ग्यारह कंडीशन आपको पढ़ना पड़ता है जब आप पढ़ते हैं गुण स्वर संधि के बारे में। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे वृद्धि स्वर संधि के बारे में, पूरा विस्तार से चर्चा करेंगे, इसके बाद कुछ बचेगा नहीं। ठीक है, एक बात और कहना चाहूंगा, जब ये चैप्टर मैं पढ़ा रहूंगा, ये टॉपिक मैं बता रहा हूँ तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में बात आएगा कि सर का पेड कोर्स भी चलता है, फिर जब इतनी अच्छी क्लास हम फ्री में पढ़ रहे हैं तो पेड क्यों पढ़ें? बात तो सही है। ट्रेलर देख के अगर आपको मजा आ जाए तो ट्रेलर ही देखिए, मूवी देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मूवी देखेंगे तो आप समझिए कि ट्रेलर देखकर इतना मजा आया तो मूवी देखकर कितना मजा आएगा ये आप सोच सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारी ट्रेलर वाली क्लास है। ठीक है, जहां पे मैं आपको सिखा दूंगा कि वृद्धि स्वर संधि की पहचान क्या होती है, कितने तरीके से दोस्तों परीक्षा में पूछा जा सकता है, उन सभी तथ्यों पर हम बातचीत करेंगे। ये पूरी तरह से ट्रिकी क्लास है। ठीक है, आइए पढ़ते हैं और एक एक जो है सवाल पर अपना जवाब तैयार करते हैं। ठीक है, तो जैसे दोस्तों ए ओ आर पहचान चिन्ह था, उसी तरीके से आप शुरुआती समय में याद रखिएगा। देखिए इसका नाम ही है वृद्ध, वृद्धि मतलब हो जाता है बूढ़ा। हम क्या याद रखेंगे? बूढ़ा। तो ए की जगह दोस्तों अब ए याद रखेगा और ओ की जगह दोस्तों क्या याद रखेंगे? औ याद रखेंगे। इतनी बात याद रहेगा क्या? ए की जगह ए याद रखेगा, ओ की जगह औ याद रखेगा, तो आपका काम बन जाएगा। ठीक है, शुरुआत में केवल ये दो चीजें पढ़िए। जैसे दोस्तों यहां पर लिखा तत्रैव, कहीं भी आप देखेंगे अगर ऊपर डबल मात्रा है ना, तो आप आंख मूंद कर ये बता दीजिएगा वहां पर संधि कौन सी है, यहां पर वृद्धि स्वर संधि है। कहीं भी ऐसे आपको दो मात्रा दिख जाए, ठीक है, तो हमेशा याद रखेगा कौन सी संधि। जैसे अब आपने पीछे पढ़ा था अक्षौहिणी, क्या पढ़ा था दोस्तों? अक्षौहिणी। ठीक है, अक्षौहिणी पढ़ा था, लेकिन आपको मैंने बताया था कि दोस्तों ये अपवाद है। क्या है दोस्तों? ये अपवाद है और ये जो है किसके अंतर्गत आता है, ये गुण स्वर संधि के अंतर्गत आता है। यह जो है किसके अंतर्गत नहीं आता, ये वृद्धि के अंतर्गत नहीं आता। उन बातों का आप ध्यान रखेंगे। अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो इस तरह के अपवाद के बारे में बखूबी आप जानते होंगे, मुझे दोबारा बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम इसको बात कर रहे हैं कि किस तरह इसका संधि विच्छेद किया जाए। तो इससे तत्रैव का संधि विच्छेद करेंगे तो मिलेगा आपको जवाब क्या, तत्र धन एव। क्या मिलेगा, तत्र धन एव। और ये कैसे बन गया दोस्तों, तो तत्र में से अ निकल गया, ठीक है, और एव में से ए ले लिया तो अ और ए मिलकर क्या बन जाता है दोस्तों, अय बन जाता है। इस तरह से क्या जवाब हो गया, तत्रैव हो गया। इसी तरीके से लिख रहा है एकाएक, एकाएक में क्या हो जाता है दोस्तों, एक धन एक, क्या हो जाता है, एक धन एक। तो यहाँ क में अ जुड़ा है, आप सभी जानते हैं भाई, यहाँ पर हर जितने भी व्यंजन होते हैं स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, इसमें अ लगा होता है, ठीक है। तो क के साथ क में अ लगा, उस अ के साथ इस ए को जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, अ बन जाएगा। इसी तरह से सुभैसी में क्या हो जाएगा दोस्तों, तो याद रखिएगा शुभ धन एसी, क्या हो जाएगा दोस्तों, शुभ धन एसी। मात्रा ध्यान दीजिएगा क्योंकि यहाँ बड़ी की मात्रा है, इसलिए यहां भी आप बड़ी की मात्रा करेंगे, अपने मन से एक्स्ट्रा दिमाग खर्च आपको नहीं करना है, ठीक है। आगे बढ़िए, लोकैसड़ा का क्या हो जाएगा दोस्तों, तो यहां पर हो जाएगा लोक धन एसड़ा, क्या हो जाएगा, एसड़ा। इसी तरह धनैसड़ा का क्या हो जाएगा, धन धन एषड़ा, क्या हो जाएगा दोस्तों, एसड़ा, ठीक है, एसड़ा यानी इच्छा, ठीक है, धनैसड़ा। इस तरह से दोस्तों आपका जवाब होगा। कह दीजिए कि नहीं समझ में आया, कहिए ना, कहिए नहीं समझ में आया, समय देंगे तो मैं समझा दूंगा, नहीं समझ देंगे तो बात ही अलग है, ठीक है। और आप कभी भी कंपेयर करना, कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें अगर सीखने को कहीं मिलता है तो एकमात्र स्थान है Study91, यहाँ आइए, सब कुछ आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे इसी तरह से दे दिया अद्यैव, तो इस द्य में दोस्तों क्या लगा हुआ है, यहाँ पर भी अ छिपा हुआ है और यहाँ पर ए ऑलरेडी दे रहा, देखिए हर जगह पे है। अगर यही ए नहीं रहता तो याद रखेगा ये कभी अय बनता ही नहीं, और अय बनता नहीं तो दोस्तों वृद्धि स्वर संधि होता नहीं, कंफर्म है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अद्यैव का क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा अद्य में क्या हो जाएगा दोस्तों, सीधे सीधे अद्यय हो जाएगा, अद्यैव क्या हो जाएगा, अद्यैव। इसी तरह हित में क्या हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा, हितैषी, हित धन ऐशी बराबर हितैषी, धन धन ऐसी बराबर क्या हो जाएगा, धनैसी, क्या हो जाएगा, धनैशी। पुत्र धन ऐसड़ा बराबर क्या हो जाएगा, पुत्रैषड़ा, क्या हो जाएगा, पुत्रैषड़ा। इसी तरह से मत धन एकता बराबर क्या हो जाएगा, मतैकता, क्या हो जाएगा, मतैकता, मतैकता करिएगा, मत धन एकता बराबर मतैकता, ये कत्ता मत करिएगा, मत धन एकता बराबर मतैकता, बस अय अय लगाइएगा और कता लिख दीजिएगा, जो अंतिम में जो जैसा है उसको वैसा ही उतार लेना है, अपने मन से कहीं कुछ एक्स्ट्रा काम नहीं करना है, ठीक है। आइए और आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए फिर से एक बार दोस्तों इसका संधि विच्छेद करिए। जैसे लिख रहा धनेश्वर, तो आपको पहचान बताया था मैंने ना, तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, धन धन ऐश्वर्य, अच्छा एक बात बताइए, ऐश्वर्य में आय करें या ऐश्वर्य करें, सबसे बड़ी बात, ठीक है, क्योंकि यहां पर ये छोटा ए होगा या ऐ होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा, जब कभी जैसे ऐश्वर्या राय कैसे लिखते हैं, ठीक है, ऐश्वर्य में ऐसे होता है, ऐश्वर्य यही होता है, ठीक है, ऐश्वर्य ऐसे ही रहेगा दोस्तों, ये आपका सही है। यहां पे गलती से ए मत कर दीजिएगा, ऐ होता है। आप पढ़ते क्या है, आप कहते हैं धन धन ऐश्वर्य या धन धन ऐश्वर्य, ऐश्वर्य ऐश्वर्य बोलते हैं ना, तो ऐ लिखिए, अगर ए बोलिएगा तो ए लिखिएगा। समझ में आना, जैसे ऐसड़ा में ऐसड़ा नहीं करते, ऐसड़ा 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 ऐसड़ा, समझ रहे हैं ना। इसी तरह से ध्यान दीजिएगा बार बार बोल करके। अगला सवाल क्या दिख रहा है, जनैश्वर्य। क्या हो जाएगा दोस्तों, जन धन ऐश्वर्य, जन धन ऐश्वर्य बराबर क्या हो जाएगा, जनैश्वर्य। देवैश्वर्य में क्या हो जाएगा दोस्तों, देव धन ऐश्वर्य बराबर क्या हो जाएगा, देवेश्वर्य, ठीक है। इसी तरह मतैक्य में क्या हो जाएगा, मत धन ऐक्य, क्या हो जाएगा, ये था मत धन ऐक्य, ठीक है। इसके पहले मत धन एकता पढ़ रहे थे, मतैकता। इसके पहले मैंने क्या बताया था, मतैकता। मतैकता में क्या हो जाता है दोस्तों, तो यहां हो जाता मत धन एकता हो जाता है। यहां एकता रहता है, यहां ऐ है, यहां ए था तो ऐ बन रहा था, यहां पे ऐ है इसलिए भी ऐ बन रहा है, तो इसको मतैक्य करिएगा। इसी तरह धनैक्य में क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा धन धन ऐक्य बराबर क्या हो जाएगा, धनैक्य। अच्छा मैं तो ये बताना भूल ही गया आपको कि याद रखिए, कभी अ के साथ क्या लिख जाए दोस्तों, ए लगा हुआ मिल जाए तो क्या बनता है दोस्तों, याद रखिएगा अय बन जाता है। या कभी दोस्तों अ के साथ अगर अय भी लगा हुआ मिल जाता है तो भी क्या बन जाता है, अय ही बनता है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इसको भी अय ही पढ़ते हैं, ए कहिए चाहे अय कहिए, ये पढ़ते हैं ऐसे ही, ठीक है। इसको ध्यान दीजिएगा, यहाँ कंफ्यूजन ना होइएगा, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है। आगे बढ़िए दोस्तों, करा धर्म धन ऐक्य बराबर क्या हो जाएगा, याद रखेंगे आप क्या हो जाएगा दोस्तों, धर्मैक्य। क्या हो जाएगा, ऐसे करेंगे धर्मैक्य, ठीक है। इसको ध्यान दीजिएगा, धर्मय करिएगा, अय की मात्रा भी रखेंगे, उड़ने वाला र भी रखेंगे, दोनों रखना पड़ेगा ना, धर्मैक्य। इसी तरह से क्या हो जाएगा, नवधन ऐश्वर्य बराबर क्या हो जाएगा, नवैश्वर्य। क्या हो जाएगा, नवैश्वर्य। इसी तरह स्वधन ऐच्छिक बराबर क्या हो जाएगा, स्वैच्छिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्वैच्छिक हो जाएगा। इसी तरह लोकधन ऐश्वर्य क्या हो, क्या हो जाएगा, लोकैश्वर्य। क्या हो जाएगा, लोकैश्वर्य, ठीक है, लोकैश्वर्य हो जाएगा। इसी तरह लोकधन ऐक्य बराबर क्या हो जाएगा, लोकैक्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लोकैक्य। कठिन नहीं रहेगा यदि आपने अपना आधार मजबूत कर लिया। एक बार भी अगर आपने आधार मजबूत कर लिया, कभी भी इस टॉपिक में कोई भी इंसान आपको हरा नहीं सकता। मैं चाहता तो पांचों प्रकार जो संधि का है वो मैं आपको एक क्लास में दे सकता था, लेकिन जब मैं एक क्लास में देता तब इतनी चीजें कहाँ कवर हो पाती, थोड़ी कम कवर करना पड़ता ना। बस यही चीजें मैं चाहता था कि नहीं कवर हो। जैसे यहां लिख दिया दोस्तों सदैव, ठीक है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा सदा धन एव, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या पढ़ने चल रहे हैं दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि अ के साथ ए मिला तो ऐ कर लिया, अ के साथ अगर ए मिल लिया तभी दोस्तों हमने आय कर लिया, आय कर लीजिए, चाहे इसको भी यही लिखिए, एक ही एक ही बात है, ठीक है। इसी तरह अब आ के साथ दोस्तों ए मिल रहा है तो भी जवाब क्या हो जाएगा, यही होगा। यदि आ के साथ ए मिल जाए तो भी जवाब क्या होगा, यही होगा, ठीक है। याद रखिएगा एक चीज और मैं समझा दूं, चाहे आप ऐ को ऐसे लिखिए चाहे आप ऐ को ऐसे लिखिए, एक ही बात है, ये दो अलग अलग बातें नहीं है, ये एक ही बात है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, जब मात्रा लगाना हो तो डबल लगाइएगा, लेकिन जब स्वर में लिखना तो ऐसे लिखा जाता है। ये वाला ये वाला कहाँ आता है दोस्तों, ये व्यंजन में प्रयोग होता है। कहाँ होता है, व्यंजन में। ये कहाँ प्रयोग होता है दोस्तों, ये स्वर में प्रयोग होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ स्वर है ना, यहाँ सदैव ऐ की मात्रा दिख रही है, यहाँ व्यंजन में आ गया, और यहाँ देखिए ये अलग हो गया, तो ऐ में हमने क्या कर लिया दोस्तों, ये कर लिया छोटा ए, ये तो पहले से छोटा ए है, ठीक है। ये तो हम ये वाले फॉर्मेट पे देख रहे हैं, ये वाला इस वाले आधार पे, ठीक है। अभी आगे दिखा दूंगा इसका भी एग्जाम्पल। जैसे महेशड़ा का क्या हो जाएगा, महाधन एषड़ा, महेशड़ा हो जाएगा। यथैव का क्या हो जाएगा दोस्तों, यथाधन एव, क्या हो जाएगा, यथा धन एव। इसी तरह तथैव का क्या हो जाएगा, तथा धन एव हो जाएगा। इसी तरह वसुधा धन एव बराबर क्या हो जाएगा, वसुधैव, वसुधा वसुधा धन एव बराबर क्या हो जाएगा, वसुधैव, क्या हो जाएगा, वसुधैव। समझ में आ गया ना, मन लगा के पढ़िए। देखिए कहीं कुछ भी कठिन नहीं है, कोई चीज कठिन तभी तक है जब तक आपको नहीं आती। एक बार आपने समझ लिया फिर कठिन जैसा कुछ बचेगा नहीं। आगे देखिए एकदा धन ए बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहां पर भी आ धन ए बराबर चल रहा है, आ धन ए चल रहा है, तो आ धन ए बराबर ए हो जाएगा। या फिर दोस्तों आ धन अगर ए कर दे तो भी क्या हो जाएगा, तो भी ए हो जाएगा, ठीक है। तो एकदा धन ए बराबर क्या हो जाएगा, वैसे तो होगा सीधा सीधा ही एक दैव, ठीक है। महाधन ऐश्वर बराबर क्या हो जाएगा, महेश्वर्य, महेश्वर्य ये हो जाएगा। इसी तरह रमाधन ऐश्वर्य बराबर क्या हो जाएगा, रमेश्वर्य, रमेश्वर्य ये हो जाएगा। गंगाधन ऐश्वर्य बराबर क्या हो जाएगा, गंगैश्वर्य, क्या हो जाएगा, गंगैश्वर्य। इसी तरह टीकाधन ऐत बराबर क्या हो जाएगा, टिकैत, क्या हो जाएगा, टीकाधन एत बराबर, टीकाधन ऐत बराबर टिकैत, क्या हो जाएगा। मात्रा खाली आप देखिए, कहीं भी अय की मात्रा का नजर आए, डबल वाला मात्रा, आंख मूंद कर वृद्धि स्वर संधि कीजिएगा। बूढ़ा हो गया है, बूढ़ा नहीं रहता तो एक मात्रा क्यों रहता, दो मात्रा क्यों रहता, एक मात्रा हो जाता, एक मात्रा मतलब गुड़, दो मात्रा मतलब बुढ़ा गया यानी वृद्धि संधि, ठीक है, वृद्धि स्वर संधि, ये इसकी पहचान होती है दोस्तों, इसे आप याद रखेंगे। आगे बढ़िए, करा जलौध में क्या कर लेंगे, इसी तरह से लिखेगा जल धन औध, क्या करेंगे, जल, अच्छा <coughs> जलौध लिख रहा है ना, औध मत करिएगा, ओहो सुनिए, अब यहां पे जरा बात सुनिए, अब यहां नया वाला आ रहा है ना, याद रखिएगा अ के साथ अगर आपने ओ लगा दिया तब क्या बन जाता दोस्तों, याद रखिएगा औ बन जाता। इसके पहले जब गुण स्वर संधि पढ़ा था तो अ के साथ उ लगा रहा था, उ लगाने से क्या बन जाता, ओ की मात्रा बनती। जब आप गुण स्वर संधि पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे, गुण स्वर संधि। तब दोस्तों आपने क्या पढ़ा था कि अ के साथ यदि उ लग जाएगा तो क्या बन जाएगा, ओ बन जाएगा। हालांकि ओ बनने की बहुत सारी कंडीशन थी, अ के साथ उ लग जाए या अ के साथ दोस्तों बड़ा उ लग जाए तब भी क्या बन जाता है, ओ बन जाता है। या दोस्तों आपने पढ़ा कि आ के साथ उ लग जाए तो भी क्या बन जाता है, ओ बन जाता है। या आपने पढ़ा आ के साथ बड़ा उ लग जाए तो क्या बनता है, बड़ा उ, तो भी दोस्तों ओ बनता है। ठीक है, ये तीनों चारों केस पढ़ा था, उसी तरीके से यहां भी पढ़ना है। ठीक है, यहां औ बनाना आपको, तो क्या कर देंगे, जल धन औध, जल धन औध बराबर क्या हो जाएगा, अच्छा औध करेंगे, देखिए ओ बनता है ना, यहाँ पे औ मत करेगा, बच्चा सोचता है यहाँ औ है इसलिए ये करता है, तो मैं कह रहा हूं दोस्तों ऐसे में उसका जवाब क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। ठीक है, सुनिएगा क्या होगा, आप करिएगा जल धन ओध, क्या करेंगे, जलौध। ठीक है, ओध करिएगा, औध मत करिएगा। कभी कभी मन बहक जाता है, बहकने से रोकिएगा, क्योंकि फार्मूला क्या कहता है, अ के साथ ओ को मिलाना है, तब जाकर के किसका निर्माण होगा, औ का निर्माण होगा। इसको आप ध्यान में दीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों, जलौक का क्या हो जाएगा, इसी तरह हो जाएगा जल धन ओक, क्या हो जाएगा, ओक। सर अब तो फूक फूक कर कदम रखेंगे। ठीक है, परमौज का क्या हो जाएगा, परम धन ओज बराबर परमौज। परमोजस्वी का क्या हो जाएगा, परम धन ओजस्वी, परम धन ओजस्वी ये हो जाएगा। वनौषध का क्या हो जाएगा, वन धन औषध, क्या हो जाएगा, औषध, तब हो जाएगा वनौषध, क्या हो जाएगा, वनौषध। हो गया आराम से ना, समझना है। ठीक है, जहां गलती होगी मैं संभालूंगा ना, क्यों घबरा रहे हैं। ठीक है, परेशान मत होइए। बस एक चीज है दोस्तों, आप लोग लाइक कमेंट नहीं करते, पता नहीं क्या दिक्कत है, हमेशा बहुत मोटिवेट करना पड़ता है। आज से दो चार साल पहले मैं बच्चों को जब पढ़ाता था, बच्चों से मैं जो कहता था ना कि आप पूरा ऐड देखिएगा, स्किप मत करिएगा, ऐसे हाथ जोड़कर एक बार बोल देता था ना, बच्चे मेरा कहना इतना मानते थे कि एक भी बच्चा ऐड को स्किप नहीं करता था कि चलो Nitin Sir के लिए मेरी गुरुदक्षिणा है। और आज हालत ये हो गया है कि कोई सुनने समझने को तैयार। एक्चुअली दिक्कत क्या है ना, क्वालिटी वाली चीज़ें जब ज़रूरत से ज़्यादा फ्री में दे दी जाती हैं उसकी अहमियत समाप्त हो जाती है। लेकिन क्या करेंगे, कुछ अपने मन में भी दोस्तों इस तरह का भाव विचार है कि नहीं देना ही है। ठीक है, ठानी लिए हैं, चाहे बर्बादी हो जाएंगे, लेकिन पढ़ाएंगे पूरा मन से, पूरी शिद्दत से पढ़ाएंगे, मानेंगे नहीं। तमाम लोग ऐसे हैं दोस्तों जो माहौल बना के आते हैं, देखते हैं वाचिंग वाचिंग नहीं मिल रही, भाग जाते हैं छोड़ करके। आप देखिएगा ऐसे बहुत सारे चैनल हैं, बहुत अच्छे अच्छे चैनल है दोस्तों, उनको वाचिंग देखिए क्या कॉमर्शियल है, हम क्या कॉर्पोरेट नहीं है, ना ही कारपोरेट है, ना ही कमर्शियल है। ठीक है, हमारे विचार अलग है। अपने को अगर धुनकी है, पढ़ाना है तो पढ़ाना है, चाहे वाचिंग आए चाहे ना आए। मुझे पता है कि आज नहीं कल ये किसी न किसी बच्चे को फायदा जरूर करेगा, इसलिए चीज़ पढ़ाना है, मन में ठान लिया तो करना है। बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि Nitin Sir केवल हिंदी पढ़ाते हैं। कभी जीएस में आइए दोस्तों, सुबह नौ बजे ही क्लास चलती है, नौ बजकर छः मिनट पे क्लास दी जाती है सुबह में जीएस की क्लास चलती है। एक बार विजिट करके देखिए, इतनी ज़बरदस्त क्लास होती है कि आप याद करेंगे क्या कमाल की क्लास है। पूरी की पूरी हिस्ट्री पढ़ा दी गई, पूरी ज्योग्राफी पढ़ा दी गई, पूरा पॉलिटी समाप्त हो गया। आप साथ तो दीजिए तब तो जानेंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल आइए मुद्दे पे बात करते हैं। लिख रहा है जलौषधि, यहाँ पर अ हो गया, यहाँ पर औ हो गया, ठीक है। अच्छा अब देखिए क्या होगा दोस्तों, अभी पीछे आपने पढ़ा कि अ के साथ ओ का मिलान कर रहे थे तो क्या बन गया था दोस्तों, औ बन गया था। अब दोस्तों कुछ केस में क्या होता, अ के साथ सीधा सीधा औ ही आ जाता है, तो अ के साथ अगर अ आ जाएगा तब तो औ तो बनना ही बनना है, तब उसको कौन, भाई अगर आपने क्या कर लिया, मान लीजिए माइनस के साथ आपने प्लस को जोड़ लिया, ठीक है, माइनस के साथ अगर आपने प्लस कर लिया, ठीक है, प्लस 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 होता है, माइनस माइनस प्लस होता है, यहाँ पे तो दोस्तों माइनस ही होगा, ठीक है। खैर ये तो अलग समीकरण हो जाएगा, ज्यादा बताने लगूंगा पता चला मैथ वैथ आती नहीं, नहीं इतना भी नहीं है कि मैथ नहीं आती है, ठीक है, आता है, काम भर का मैथ आता है। मेरी याद क्या है, मुझे सवाल दे देंगे ना तो मुझे लगता है दस में से सात आठ सवाल तो मैं सही कर देता हूँ, सात से आठ, ठीक है, कम से कम सात सही करूंगा, ज्यादा से ज्यादा आठ सही करूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा, दस मेरे से कभी सही नहीं होता। हिंदी का मास्टर हूँ, ठीक है, जीएस का मास्टर हूँ भाई। हाँ जीएस आप मुझे दे दीजिए, जीएस में आप सौ देंगे तो सौ में से आराम से मैं नब्बे प्लस रहूंगा, नाइन्टी प्लस, ठीक है। मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंस में भी नहीं रहता कि भाई सौ में सौ कर लूंगा, नहीं, मैं कंप्यूटर नहीं हूँ, ठीक है, और टीचरों की भांति मैं कोई एकदम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मेरे अंदर नहीं भरा कि मैं हर सवाल का जवाब देता हूँ। हाँ कोशिश मेरी ये रहती है कि नहीं हर सवाल का जवाब दे पाऊं, लेकिन कुछ ना कुछ भाई कोई दूसरा पेपर बना के देगा तो अब खुद से पेपर बनाऊं तो सौ में सौ सही करूंगा। अभी देखो खुद से मैं बनाया, सारा सवाल हमको आता है। अब कोई दूसरा, अच्छा हिंदी में नहीं फंसा पाओगे, ठीक है, हिंदी तो भूल ही जाओ, सौ में सौ सही करूंगा, चाहे मैं पेपर बनाऊं चाहे आप बना लो, चाहे कोई भी इंसान पेपर बना ले, टेंशन की बात नहीं, ठीक है। लेकिन हाँ कुछ ऐसे विषय हैं जहां पे थोड़ी सी कमजोरी है। आइए बात करते हैं सीधे सीधे, जैसे जलौषधि लिख रहा है दोस्तों तो क्या हो जाएगा, जलधन औषधि बराबर जलौषधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जलौ कर लीजिए यहाँ पर और यहाँ का कॉपी कर दीजिए आप सीधे सीधे, तो क्या हो जाएगा, जलौषधि हो जाएगा। इसी तरह परमोदार का क्या हो जाएगा, परमो कर दीजिएगा और यहाँ पर औदार्य तो हट गया, केवल दार्य बचेगा, ठीक है, तो परमोदार्य कर लीजिएगा। इसी तरह क्या हो जाएगा, दिव्य, क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ दी हो जाएगा, दिव्य, दिव्य हो जाएगा ना, दिव्योश, दिव्यौषधि, क्या हो जाएगा, दिव्यौषधि। हो सकता है कि सारा शब्द आप न सुने हो, लेकिन नहीं सुने तो इसका मतलब थोड़े है कि ऐसा शब्द होता ही नहीं है, ठीक है, ये आप ध्यान देंगे, बड़ा अच्छा सवाल है। इसी तरह यहाँ क्या हो जाएगा, परमौषध। अब यहाँ औषधि मत कर दीजिएगा, यहाँ औषध है तो आप भी औषध लिखिए, अगर यहाँ औषधि लिखा होता तो आप भी औषधि कीजिएगा, जो रहे वही आपको करना है, ठीक है। इसी तरह से प्रधन औद्योगिकी बराबर क्या हो जाएगा, प्र हो जाएगा, प्रौद्योगिकी, क्या हो जाएगा, प्रौद्योगिकी हो जाएगा। ये आपका दोस्तों सही जवाब होगा, इसको आप ध्यान में रखें। कहीं कोई डाउट है, कहीं कोई कंफ्यूजन है, नहीं ना, अच्छे से समझ में आ गया ना? चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अगला दे रहा महोज। महोज में क्या हो जाएगा दोस्तों, महोज में हो जाता महाधन ओज। क्या, अच्छा यहां महाधन ओज करेंगे या औज करेंगे? देखिए मूल शब्द की बात करेंगे, मूल शब्द तो ओज होता है, तो यहां आप क्या करें दोस्तों, ध्यान देंगे तो आपको मिलेगा आ के साथ ओ मिल रहा है, और आ के साथ भी ओ मिलेगा तो जवाब क्या होगा, औ ही जवाब होगा, घबराने वाली बात नहीं है यहाँ पे। इसी तरह क्या हो जाएगा, गंगा धन औध, गंगाधन ओध, औध नहीं ओध, गंगौध हो जाएगा। महाधन ओजस्वी, महाधन ओजस्वी। इसी तरह परम धन ओजस्वी पीछे दे रहा था परमोजस्वी, ठीक है, उसी तरह महोजस्वी। गंगाओक में क्या हो जाएगा दोस्तों? तो गंगा धन ओक, गंगाओक हो जाएगा। इसी तरह महोषधि में क्या हो जाएगा? महाधन औषधि, महाधन औषधि बराबर क्या हो जाएगा? महौषधि हो जाएगा। आगे बात समझ में ना, अच्छे से प्रैक्टिस करो। यही सारे सवाल आप भी कर सकते थे। जैसे मान लीजिए सवाल दिया, अब आप खुद से हल करिए, एक बार कलम चलाइए अपनी, ठीक है। हम यहाँ नया पढ़ने चल रहे हैं दोस्तों, यहाँ आ के साथ अब औ का मिलान करेंगे, ठीक है। औ मिलेगा तो जवाब में भी क्या आएगा दोस्तों? औ ही आएगा, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। हर जगह दोस्तों तीन चार कंडीशन पढ़नी पड़ती है, वही तीन चार यहाँ भी पढ़ना है। तो यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ हो जाएगा महोदार्य, क्या हो जाएगा? महोदार्य, औदार्य है ना। इसी तरह हो जाएगा वृथौदार्य, क्या हो जाएगा? वृथौदार्य हो जाएगा। इसी तरह से क्या हो जाएगा? यथो, यथोचित्य, क्या हो जाएगा? यथोचित्त, ठीक है, चित्त हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से क्या हो जाएगा? अध-, अधरोष्ठ, अच्छा अधरोष्ठ करेंगे। अब यहां समझिएगा, ठीक है, यहां थोड़ा स्टार लगाइए, थोड़ा सा रुकिए, ठीक है, थोड़ा सा रुकिए। ये दोस्तों अधरोष्ठ, ये जो ओ की मात्रा लिख रहा है ना, इसको आप अपवाद में डालिएगा, ठीक है। क्यों? नहीं तो बच्चा सोचेगा कि गुण स्वर संधि कर लें, जबकि गुण यहां पर नहीं होगा। ये जवाब किसका दोस्तों? ये वृद्धि स्वर संधि है। अधर धन ओष्ठ बराबर अधरोष्ठ करिएगा। यहाँ पे जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? ये वृद्धि स्वर संधि का ही एग्जाम्पल है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ ओ देख करके गुण स्वर संधि नहीं कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे अक्षौहिणी में औ देख करके वृद्धि करने जा रहे थे ना, गलती हुआ था ना, उसी तरह से अधर धन ओष्ठ बराबर अधरोष्ठ होता है, जबकि संधि यहां पर क्या होती है? वृद्धि स्वर संधि। आप बताओ, अगर टीचर ये बात नहीं समझाएगा, बच्चा गलती करेगा या नहीं करेगा? आप ईमानदारी से बताओ। यहाँ एक ही फार्मूला पढ़ते पढ़ते चले आए, पच्चीस पचास सवाल हल कर दिए, कैसे नहीं होगी गलती मुझे बताओ, ठीक है। अधरोष्ठ, लेकिन याद रखना ये अपवाद है, अपवाद की वजह से ही इसे वृद्धि स्वर संधि में रखा जाता है, आप इसे गुण न कीजिएगा। सुख धन रित बराबर क्या हो जाएगा? अब देखिए यहाँ री आ गया। अभी तो सर आपने ए सॉरी आई और औ के बारे में बताया, अब ये रित कहां से आ गया दोस्तों? ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ यहाँ हो जाता सुखार्थ, पहले समझ जाइए क्या हो जाता सुखार्थ, ठीक है। तो यहाँ याद रखिएगा जैसे आप अर पढ़ते थे कहां पर, वहां पे गुण स्वर संधि में, उसी तरह यहाँ पर आर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? आर पढ़ेंगे। देखिए मैं एक, एक पहले एग्जाम्पल समझिए, फिर आप अपने मन से ढूंढिएगा। जैसे दे दिया दोस्तों, अच्छा ये तो बड़ा कठिन वाला दे दिया, दंतोष्ठ। तो आप पढ़ते हैं दोस्तों कि दंत धन ओष्ठ बराबर क्या हो जाता है? दंतोष्ठ हो जाता है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि अ के साथ ओ के मिलने से बनता औ है। क्या बनता है? औ। औ बनता है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ ओ ही लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन बनता तो ओ है ना, औ बनता है ना, ठीक है, नहीं लिखा हुआ है, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों? ये अपवाद है। क्या है दोस्तों? ये अपवाद। अपवाद के बावजूद दोस्तों इसे क्या मानेंगे? याद रखेगा, इसे वृद्धि स्वर संधि मानिएगा, गुण स्वर संधि न मानिएगा। जैसे अधरोष्ठ था अपवाद में, उसी तरह ये भी है। पीछे आपने क्या पढ़ा था दोस्तों? पीछे आपने पढ़ा था अधरोष्ठ। क्या पढ़ा था? अधर धन ओष्ठ बराबर अधरोष्ठ।
स्व, स्वैर माने क्या हो जाता है, देखिए स्वैर, ठीक है। अब स्वैर का जब यहाँ संधि विच्छेद करना पड़ता है तो बच्चा करता है स्वर। स्वर कहां से हो जाएगा भाई? देखिए स्वर ना करिएगा, पहले करिएगा स्व, पहले क्या करेंगे स्व, उसके बाद क्या करेंगे ईर करिएगा। अब बच्चा दिमाग खराब, अरे सर ये तो एकदम नया फार्मूला चल रहा है, यहां सर अ के साथ ई का मिलान कर दिया, और आप जानते हैं अ के साथ ई मिलता है तो क्या बनता है दोस्तों, <coughs> ए बनता है, ठीक है। लेकिन यहां पे तो ए बन गया, तभी तो कह रहा हूं ये भी अपवाद है। क्या है? ये भी अपवाद है। आगे बात समझ में लग रहा होगा, दिक्कत महसूस हो रहा होगा, लेकिन करना आपको ऐसे ही, अपवाद वाले ढेर सारे सवाल हैं, ठीक है। इसी तरह शुद्धोधन में क्या करेंगे दोस्तों, तो आता है यहाँ पर शुद्ध धन ओदन, क्या हो जाता है ओदन, ठीक है। अब अ के साथ ओ मिलकर ओ बनना चाहिए, लेकिन आपने ओ देखा, ये भी दोस्तों अपवाद है। क्या है? अपवाद है। ढेर सारे अपवाद हैं। देखिए मेरा मेरा दोष ना दीजिए, मैं आपके भलाई का काम कर रहा हूँ, आपको अच्छी चीजें समझा रहा हूँ। ये वो चीजें हैं जो जानबूझकर सवाल गलत करा था। किसी बच्चे से पूछोगे ना, जैसे वो बताया गुण संधि, बस मुस्कुरा चल दो, गए बेटा तुम, काम खत्म तुम्हारा। अगर शुद्धोधन में तुम कह रहे हो गुण स्वर संधि है, तुम गए, ये रट्टाफिकेशन वाले जरा रेडी हो जाओ, ठीक है। शुद्धोधन में क्या है, ओ की मात्रा दिख जरूर रहा है, लेकिन शुद्ध धन ओदन, अधन ओ बराबर औ होना चाहिए, ठीक है। अरे सबसे कठिन तो ये स्वैर था, यहां पे आप कर सकते थे। इसी तरह बिंबोष्ठ दिया है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बिंबोष्ठ में यहाँ शब्द बिंब, बिंब धन ओष्ठ, क्या है बिंब धन ओष्ठ, ये भी क्या है दोस्तों, यह भी वृद्धि स्वर संधि है, अपवाद, ठीक है। इसी तरह से स्वरेणी, स्वरऋणी, ठीक है, जो आपने स्वर लिखा था पीछे उसी तरह से स्वरऋणी लिखा दोस्तों, तो स्वधन इरड़ी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, स्वधन इरिड़ी, ई री, ये भी क्या दोस्तों, अपवाद, ठीक है। बताइए याद रखेंगे कि नहीं? देखिए मेरा काम है समझाना, यही वो बातें हैं जो अपने Paid Class में मैं समझाता रहता हूँ, ठीक है। अब आप समझते हैं कि सर क्या खास है, यही खास है, यही खास है। अब यहाँ देखकर आपको लग रहा होगा कि हाँ सर मिस्टेक हो जाता, अगर आप ना समझें। अब जो बच्चा शुरू में आया होगा, दो चार सवाल देख के भग गया होगा, वो तो गलती करेगा ना भाई। यहाँ तक पहुंचे पेशेंस नहीं था उसके पास, उसको लगता मुझे सब आता है, और अंत, क्या पता उसको अंतिम में, जैसे देखिए मलाई निकालना हो तो अंतिम तक दोस्तों महना पड़ता है, मक्खन को अंतिम तक महेंगे तब दोस्तों उसमें से घी निकलेगा, समझ रहे हैं ना। अब थोड़ा सा मह के अगर छोड़ देंगे तो कैसे घी निकलेगा बताइए। आप थोड़ा सा खुदाई कर दीजिए जमीन में, सोचिए पानी निकल आए, नहीं, पानी निकालने के लिए आपको और गहराई तक जाना पड़ेगा, तो थोड़ा सा समय देंगे तो सीख पाएंगे, नहीं समय देंगे तो कोई बात नहीं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो चार छः मिनट में देख के चले जाते हैं, लगता है उनको कि हम बहुत एडवांस हैं, हमको सारी चीज़ें आती है, ठीक है, वही मिस्टेक हो जाता है। अहंकार बड़ी बेकार चीज़ है, विषय को लेकर, सब्जेक्ट को लेकर कभी आप अपने मन में अहंकार ना पालिए, ना ही किसी विषय को लेकर कि हमको बहुत आता है, ना ही किसी चैप्टर को लेकर कि ये चैप्टर में तो कुछ दम ही नहीं, नहीं, अहंकार नहीं।
अगर आपको लग रहा है कि चैप्टर आपको बहुत अच्छे से आता है तो आपके अंदर भावनाएं होनी चाहिए कि इस चैप्टर के सारे सवाल आज मैं हल कर दूंगा, चाहे जितने सवाल इसमें होंगे मैं सबका सब सवाल हल कर दूंगा, एक भी सवाल गलत नहीं होने दूंगा। ये भाव होना चाहिए। भाव ये नहीं होना चाहिए कि हमें चैप्टर पढ़ना ही नहीं है, देखना ही नहीं। भाव बदलिए अपने अंदर का, ठीक है, अच्छे से पढ़िए। मुझे लगता है कि पर्याप्त लेक्चर दे चुका हूं कि इंपॉर्टेंट क्यों है, आप आइए देख लीजिए। हाँ, इंपॉर्टेंट किताब भी है दोस्तों, 6000 सवाल यहाँ दिया है। आज मैंने आपको कितना अच्छा पढ़ाया, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो सब किया धारा खराब हो जाएगा। प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो ऐसी मार्केट में कोई किताब नहीं है जहां पर इतने ज़्यादा सवाल दिए हों। इस किताब में 6000 सवाल भी है, एक एक चैप्टर डिटेल में भी दिया गया है, तो आपके लिए बहुत ही बेहतर किताब है। इस किताब का नाम है अपनी हिंदी, आपकी अपनी हिंदी भाई। ऑर्डर कर लीजिए ऑनलाइन इसे आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से, बाकी आप अमेजन, फ्लिपकार्ट हर जगह वहां से भी कर सकते हैं। वैसे दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप हमारे प्लेटफॉर्म से करें तो आपको किताब कम प्राइस में मिलेगी और सटीक तरीके से पहुंच जाएगी, और बाहर से करेंगे तो भाई और भी सेलर लोग हैं, वो लोग भी बेचते रहते हैं, तो कहाँ क्या दिक्कत होगी उसकी जानकारी मेरे पास नहीं रहती, ठीक है। तो बेहतर यही रहेगा कि आप हमारे Study91 के पोर्टल से ऑर्डर कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. आज तो लाइक करेंगे ना, लाइक कमेंट आज कर दीजिएगा, यही आपसे निवेदन है। शेयर वैसे भी बहुत बड़ी चीज़ है, आप कर नहीं पाओगे तो उसके लिए मैं निवेदन नहीं करूंगा, लाइक कमेंट भर कर दीजिए, ठीक है, धन्यवाद।